नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Gharelu Upay Saral Tarikey में। दोस्तों, सेब का सिरका यानी कि Apple Cider Vinegar दोस्तों आजकल बहुत प्रचलित है, सभी लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत सारे ब्यूटी चीज़ों में, हेयर के लिए बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल हो रहा है और ये बहुत इस वक्त पॉपुलर चीज़ है क्योंकि हर घर में इसका इस्तेमाल हो रहा है किसी न किसी रूप में। तो मैंने सोचा क्यों नहीं आपको सही तरीका बताऊं जिससे कि आपको इस Apple Cider Vinegar का सही तरीका पता चले कि आपको इसको इस्तेमाल कैसे करना है, क्योंकि जानते तो सभी हैं Apple Cider Vinegar के बारे में, लेकिन दोस्तों 95% लोगों को पता ही नहीं है कि इसका सही तरीके से इस्तेमाल करना कैसे चाहिए। अगर आप इसका सही तरीके से इस्तेमाल करना नहीं जानेंगे तो इससे आपको नुकसान भी हो सकता है। इसलिए मैं आपको ये आज बताने वाली हूँ वीडियो में कि अगर सही तरीके से नहीं लगाया तो आपको क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं और इसका इस्तेमाल सही तरीके से आपको कैसे करना है, ये दोनों चीज़ें मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगी। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सेब का सिरका सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और इसे Apple Cider Vinegar के नाम से जाना जाता है। यह जो है सेब से तैयार एक तरह का मिश्रण होता है जो कई दिनों तक खराब नहीं होता है। सेब के सिरके के फ़ायदों को देखते हुए दोस्तों पूरी दुनिया में लोग इसे खाने में उपयोग करने लगे हैं। इसका स्वाद दोस्तों बहुत ही खट्टा होता है, यानी कि अम्लीय स्वाद होता है, इसलिए इसे सीधे तौर पर खाने से मना किया जाता है, यानी आपको इसको डायरेक्ट नहीं लेना है। इसे कैसे लेना है अभी थोड़ी देर में मैं आप सभी को बताती हूँ।
दोस्तों, ये सेब का सिरका जो मेरे पास है ये हिमालय का है, यानी कि डाबर का है, और ये मैंने देखिए मंगवाया है जो कि रॉ है, अनफिल्टर्ड है। आप वही सेब का सिरका लें, किसी भी ब्रांड का लें, ऐसा नहीं है कि मैंने ये हिमालय का मंगवाया तो आपको भी यही मंगवाना है। दोस्तों बस मैंने ये मंगवाया है तो मैं आपको यही दिखा पा रही हूँ। इसकी कीमत दोस्तों देखिए थ्री सेवेंटी एट रुपये यानी कि तीन सौ अठहत्तर रुपये है पाँच सौ एम एल। पाँच सौ एम एल की प्राइस जो है वो तीन सौ अठहत्तर रुपये की पड़ती है दोस्तों। तो आप दोस्तों किसी और ब्रांड का भी ले सकते हैं, जो भी आपके एरिया में अवेलेबल है वो आप लीजिए, लेकिन एक बात का बस ध्यान दीजिए, उसके पैक के ऊपर एक चीज़ ज़रूर पढ़िए कि रॉ होना चाहिए और अनफिल्टर्ड होना चाहिए, यानी कि किसी भी तरह का प्रोसेस से वो गुजरा नहीं होना चाहिए दोस्तों। तो इसी तरह का आपको Apple Cider Vinegar का इस्तेमाल करना है।
दोस्तों, सेब के सिरके का उपयोग आप कई चीज़ों के लिए कर सकते हैं, त्वचा में निखार लाने के लिए, बालों से रूसी हटाने के लिए और मोटापा दूर करने के लिए भी सेब का सिरका काफ़ी असरदार माना जाता है। इसी वजह से इसका सबसे अधिक उपयोग मोटापा को कम करने के लिए किया जाता है।
हालांकि सेब के सिरके के फ़ायदे से जुड़े वैज्ञानिक शोध और प्रमाण काफ़ी कम है, लेकिन औषधीय गुणों के कारण लोग इसे हेल्थ सप्लीमेंट की तरह इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण आपको बात बता दूं कि एप्पल साइडर विनेगर में एसेटिक एसिड की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है और एसेटिक एसिड दिल के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा सेब के सिरके में कई विटामिन, एंजाइम, प्रोटीन और लाभ पहुंचाने वाले बैक्टीरिया मौजूद होते हैं। दोस्तों एप्पल साइडर विनेगर इसलिए भी उपयोगी है कि ये आपके डाइजेशन को दुरुस्त रखता है। जब आपका डाइजेशन दुरुस्त रहता है तो आप जो भी खाते हैं वो बहुत ईजिली तरीके से, मतलब बहुत ही आसान तरीके से वो पच जाता है। तो इस तरीके से आपका जो पाचन शक्ति है वो बहुत अच्छा हो जाता है और आपका मोटापा भी कम हो जाता है। और इससे एक चीज़ और फ़ायदा होता है दोस्तों कि डायबिटीज़ और कैंसर जैसी बीमारियों से भी ये बचाव करता है। दोस्तों इसका उपयोग आप मुहासों से आराम पाने के लिए भी कर सकते हैं, अपनी त्वचा में निखार आने के लिए भी कर सकते हैं, डेंड्रफ को दूर करने के लिए भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप पेट फूलने की समस्या से ग्रसित हैं तो पेट फूलने की समस्या से भी निजात पा सकते हैं दोस्तों। चलिए अब मैं आपको बता दूं कि इससे क्या-क्या हानि हो सकती है। अगर दोस्तों मैं इसके नुकसान की बात करूं तो ये आपके दांतों को काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है अगर आपने सही तरीके से इसका इस्तेमाल नहीं किया तो। दोस्तों इसमें एसिड होता है और एसिड आपके दांतों को नुकसान पहुंचाता है, इसीलिए इसका सही तरीका जानना बहुत ज़रूरी होता है। किसी भी चीज़ को सही से अगर इस्तेमाल करें तो वो हमें फ़ायदा देता है, लेकिन अगर गलत तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो वो चीज़ें हमें नुकसान ही देती हैं। दूसरा दोस्तों मैं ये बता दूं कि ये चाय या कॉफ़ी के तुरंत बाद बिल्कुल नहीं सेवन करना चाहिए, नहीं तो इससे भी आपको नुकसान हो सकता है। त्वचा पर लगाने से पहले भी आपको पैच टेस्ट करना चाहिए। फलों का जूस अगर पी रहे हैं तो उसमें आप एप्पल साइडर विनेगर का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। और जो लोग अर्थराइटिस या आइस्टोपोरिस वाले मरीज हैं वो लोग भी इसका परहेज करें। चलिए मैं आप सभी को अब बताती हूँ कि एप्पल साइडर विनेगर का, सेब के सिरके का उपयोग करने का सही तरीका क्या है दोस्तों। इसको इस्तेमाल करने का सबसे अच्छा अच्छा तरीका तो यह है दोस्तों कि एप्पल साइडर विनेगर को आप सलाद जब खा रहे हो तो सलाद में इसको मिक्स कर दें, या मेयोनीज़ बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा इसको मिक्स कर दें। तो इस तरह से ये बहुत अच्छा तरीका है। ये आप इसमें मिक्स करने से ये डॉल्यूट हो जाता है और आप इसको इस, ईजिली इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा तरीका, अगर आप चेहरे पे लगाना चाहते हैं या पीना चाहते हैं तो आप एक ग्लास पानी में एक से दो चम्मच ही सिर्फ इसका इस्तेमाल करें। मैं कहूँगी कि आप सिर्फ एक चम्मच इस्तेमाल करें, क्योंकि जब भी मैं एक ग्लास पानी पीती हूँ एप्पल साइडर विनेगर के साथ तो हमेशा उसमें एक चम्मच ही इस्तेमाल करती हूँ। तो आप भी सिर्फ एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल करें अगर आप मोटापा कम करने के लिए और, और सभी जो परेशानियाँ होती हैं, परेशानियों को सॉल्व करते हैं उन सभी परेशानियों को दूर करने के लिए आप एक चम्मच एक ग्लास पानी में ही सिर्फ इस्तेमाल करें।
यानी कि दोस्तों आप इसका जैसे भी इस्तेमाल कर रहे हैं, इसका अनुपात जो होना चाहिए एक अनुपात तीन का होना चाहिए। एक अनुपात आप इसका ले रहे हैं तो तीन अनुपात आपको किसी और चीज़ का मिलाना है। यानी अगर पानी पी रहे हैं तो तीन अनुपात में पानी होना चाहिए, या फिर कोई और चीज़ मिला रहे हैं तो वो उसी हिसाब से मात्रा आपको एडजस्ट करना है। अगर आप चाहते हैं इसका इस्तेमाल चेहरे पे करना तो चेहरे पे आप इस्तेमाल देखिए कुछ इस तरीके से करेंगे। Apple Cider Vinegar देखिए मैंने कटोरी में लिया है और आपको दिखा रही हूँ कि ये किस तरह का होता है। ये आपको कुछ इस तरह का दिखेगा, बिल्कुल ब्राउन कलर सा, जैसे एक मिट्टी का कलर होता है वैसा ये आपको दिखाई देगा, मिट्टी के कलर का। और ये जो है आपको ट्रांसपेरेंट बिल्कुल भी नहीं होता है, आपको इसीलिए मैं दिखा रही हूँ कि इसका कलर आपको किस तरह का नज़र आएगा। तो इसे अब हमें चेहरे पे लगाना है तो चेहरे पे लगाने के लिए आप किसी भी कटोरी में लीजिए और उसमें आप Apple Cider Vinegar एक चम्मच के करीब डाल लीजिए, बस that's it. इससे ज़्यादा आपको लेना ही नहीं है। इवन इससे भी कम लीजिए, आधा चम्मच लीजिए तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन हमारा चम्मच छोटा है इसलिए मैंने एक चम्मच ले लिया है। तो ये डिपेंड करता है आपकी स्पून पे भी कि आपका स्पून कितना है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के करीब गुलाब जल। दो चम्मच के करीब हमें गुलाब जल इसमें ऐड कर लेना है। आप इसमें तीन चम्मच भी डाल सकते हैं, जैसा कि मैंने एक अनुपात तीन का बताया, तो आप इसमें एक चम्मच Apple Cider Vinegar लिया तो तीन चम्मच आप इसमें गुलाब जल डाल लीजिए, या तो आप दो चम्मच गुलाब जल डालिए और एक चम्मच पानी भी इसमें डाल सकते हैं। इस तरह से ये आपका अनुपात बन करके तैयार हो जाता है और आप इसको डेली चेहरे पे लगा सकते हैं। सुबह दोपहर शाम तीन बार इसका चेहरे पे इस्तेमाल करें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
तो दोस्तों मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको समझ में आ जाए कि Apple Cider Vinegar यानी सेब के सिरके का इस्तेमाल सही तरीके से आप सभी को कैसे करना है। दोस्तों समझ में आ गया है आप सभी को तो प्लीज़ इसे करें, इसे शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए अगली वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।